हेलो फ्रेंड्स, मैं Meenu Tomar स्वागत करती हूँ आपका अपने किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Mawa Ladoo की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो लगते हैं और बहुत ही आसान है बनाने में, मिनटों में तैयार हो जाते हैं बिना किसी झंझट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैं दिखाऊंगी सामान। लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए मावा यानी कि Khoya, और यहाँ पर मैंने चीनी से powder sugar बनाई है, तो उसके साथ मैंने क्या लिया है, एक इलायची को डालकर पीस लिया है, जिससे इलायची का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और चीनी भी हमारी पिसकर तैयार हो जाती है। और इसी के साथ हमें चाहिए थोड़ा सा नारियल का बुरादा और Dryfruits. Dryfruits में मैंने लिए हैं काजू और बादाम, इनको बारीक बारीक काट कर मैं बाद में रेडी कर लूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पर चढ़ा दिया मैंने पैन और इसमें हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर मावे को भूनना है। तो मावे को ये देखिए मैं चम्मच से हल्का सा नीचे की तरफ थोड़ा सा तोड़ दूंगी और इसके बाद आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे भूनते भूनते ये हो जाता है लूज़, काफ़ी लूज़ पड़ जाता है। इसमें हमने कोई घी वगैरह कुछ नहीं डाला है, बिना घी के ऐसे सूखा ही भुना है। ये देखिए दो तीन मिनट में ही ये बहुत अच्छा सा भुन जाता है। ये देखिए कितना लूज़ होता जा रहा है ये। हल्का हल्का इसका कलर चेंज होने लगेगा। पहले ये बिल्कुल इस तरह से लूज़ हो जाएगा, फिर हल्का इसका कलर चेंज होने लगेगा। ये देखिए मावा हमारा भुन गया है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब हल्का सा इसको आधा मिनट में इसी तरह से ऐसे ही चलाते चलाते भून लूँगी, क्योंकि जो पैन है काफ़ी गर्म है। अब इसे हम बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे अच्छी तरह से। बस हल्का गुनगुना रहना चाहिए, बिल्कुल भी ठंडा नहीं, हल्का सा गुनगुना ये कि। अब यहाँ पर हमारा जो मावा है वो ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे नारियल का बुरादा और इधर हम मेवे मिला देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे साथ ही इसको। और अब इसमें जाएगी powder sugar. अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ध्यान रखिएगा, जो मावा है उसको ठंडा करके ही डालें, क्योंकि अगर आप गर्म डालेंगे तो वो जो powder sugar हमने तैयार की है वो बिल्कुल बह जाएगी और ये हलवे की तरह हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें, बिल्कुल गुनगुना ही रहना चाहिए, ज़्यादा गर्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और अब ये देखिए अच्छे से ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं।
अब इसको हाथ में इस तरह से लेकर देखेंगे कि बाइंड हो रहा है, इसका मतलब बहुत ही बढ़िया हमारे लड्डू बनकर तैयार हो जाएँगे। तो ये देखिए जितने बड़े हमें लड्डू बनाने हैं उतना ही पोर्शन इसका लेना है हाथ में और अच्छी तरह से दबा लेना है, उसके बाद इसको इस तरह से गोल करना है। तो ये लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो यहाँ पर लड्डू हमारे बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होने वाले हैं। ये देखिए हल्का सा पहले इस तरह से दबा दबा कर बनाएँगे, उसके बाद हथेली, दोनों हथेली के बीच में रखकर इसको गोल कर लेंगे और इसी तरह से सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेने हैं। है ना मज़ेदार रेसिपी, बहुत ही ईजी तरीके से बन गई, आसानी से कभी भी बना सकते हैं आप। आपने व्रत रखा हो तो उसमें भोग के लिए भी बना सकते हैं आप भगवान जी के। तो ये देखिए लड्डू बनकर तैयार हैं। Thank you.